जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel pramod sir Varanasi में। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कंप्यूटर का सबसे स्पेशल टॉपिक कवर कर रहे हैं साइबर सिक्योरिटी, और इसका पार्ट नंबर फोर है। आज इसका लास्ट पार्ट है और इसमें हम कुछ थियरी सेक्शन को कवर करेंगे और साथ ही साथ एमसीक्यू टाइप में जो क्वेश्चन बन सकते हैं उसको भी कवर करेंगे, और इसी के साथ यह चैप्टर आपका समाप्त हो जाएगा। यानी साइबर सिक्योरिटी बस इतना आप कवर कर लेते हैं तो इससे बाहर आपको क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और यहाँ पर सबसे पहले जानते हैं, देखिए हमने तीन वीडियो अपलोड किया है और उसमें अच्छे से डिस्कस किया था, और उसके बाद कुछ सेगमेंट बचे हुए हैं और साथ ही साथ एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन, तो उसको भी यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे साइबर सिक्योरिटी आखिर होता क्या है। तो साइबर सुरक्षा computer, server, mobile device, electronic system, network और डेटा को दुर्भावनापूर्ण हमलों से बचाने की प्रथा इस सूचना प्रौद्योगिकी सुरक्षा या इलेक्ट्रॉनिक सूचना सुरक्षा के रूप में जाना जाता है। यानी आप मोबाइल यूज करते हैं, नेटवर्क से कनेक्ट रहता है, वाईफाई से कनेक्ट रहता है, इंटरनेट से आपकी डिवाइस कनेक्ट रहती है, लैपटॉप हो, मोबाइल हो, तो जो हैकर होते हैं उस डेटा को चोरी करना चाहते हैं, जो आपके पर्सनल इन्फॉर्मेशन होते हैं उनको वह चोरी करना चाहते हैं, और इन्हीं सबको बचाने के लिए साइबर सिक्योरिटी का जन्म हुआ। तो बस इतना याद रखिएगा, server, mobile device, electronic system को बचान, बचाना क्या कहलाता है, साइबर सिक्योरिटी कहलाता है, और हैकर इसको हैक करना चाहते हैं। देखिए, शब्द साइबर सुरक्षा व्यवसाय से लेकर मोबाइल कंप्यूटिंग तक विभिन्न संदर्भों में लागू होता है और इसे कुछ सामान्य श्रेणियों में भी विभाजित किया जा सकता है, जैसे न-, सुरक्षा के रूप में नेटवर्क सुरक्षा, यानी नेटवर्क की सुरक्षा कैसे की जाए। इसमें क्या होता है, एक कंप्यूटर नेटवर्क को घुसपैठियों से सुरक्षित करने का अभ्यास किया जाता है, चाहे लक्षित हमलावर हो या अवसरवादी मैलवेयर। नेटवर्क सुरक्षा में क्या होता है, अगर मान के चलिए आप इंटरनेट पर कोई काम कर रहे हैं और आपका डेटा हैक हो गया है या कोई हैकर है आपके डेटा को हैक कर लेता है, तो उस चीज़ को बचाने के लिए नेटवर्क सुरक्षा अप्लाई की जाती है। यानी जो साइबर सिक्योरिटी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है नेटवर्क सुरक्षा। तो वही कह रहा है कि नेटवर्क सुरक्षा एक कंप्यूटर नेटवर्क को घुसपैठियों से सुरक्षित करने का अभ्यास है, चाहे लक्षित हमलावर हो या अवसरवादी मालवेयर हो, लेकिन यह नेटवर्क सुरक्षा हमारी डेटा को, पर्सनल इन्फॉर्मेशन को लीक होने से बचाता है। अब साइबर सिक्योरिटी से जो महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं जो छूट गए थे इसको यहाँ पर कवर करेंगे, और बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है यह, ठीक है। तो यहाँ से आपको निश्चित रूप से एग्जाम में देख, प्रश्न देखने को मिलने वाला है, क्योंकि आपका कंप्यूटर का वर्क है जूनियर असिस्टेंट, तो कंप्यूटर का वर्क है, तो यहाँ पर साइबर सिक्योरिटी से प्रश्न निश्चित रूप से देखने को मिलेगा। चलिए यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट है, इंडिया में सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम कब पारित हुआ।
ज़बरदस्त क्वेश्चन है, क्वेश्चन पूछा जा चुका है यूपीएसआई में। तो इंडिया में सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम कब पारित हुआ? तो यह सन 2000 में पारित हुआ। याद रखिएगा, यह इंपॉर्टेंट है, सन 2000 में इंडिया में सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम पारित हुआ। अगला क्वेश्चन है, साइबर के अपराधों से स्वयं की सुरक्षा करना क्या कहलाता है? साइबर अपराध से स्वयं की रक्षा करना क्या कहलाता है? साइबर सिक्योरिटी कहलाता है। यानी जो हैकर होते हैं उस पर हमला ना कर सके, पर्सनल इन्फॉर्मेशन को चोरी ना कर सकें। और अभी सबसे पहले हमने बताया है कि इसको क्या बोलते हैं, जो इन सब की सुरक्षा करता है उसी को बोलते हैं साइबर सिक्योरिटी बोलते हैं। वही कह रहा है कि साइबर के अपराधों से स्वयं की सुरक्षा करना क्या कहलाता है? साइबर सिक्योरिटी कहलाता है। नीति आयोग के अनुसार, नीति आयोग के अनुसार साइबर क्राइम के प्रकार कितने हैं? तो नीति आयोग के अनुसार साइ, साइबर क्राइम के चार प्रकार हैं। यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर रट लीजिए। तो नीति अनु, नीति आयोग के अनुसार साइबर क्राइम के कितने प्रकार हैं? चार हैं। कौन कौन से हैं? साइबर जासूसी है, साइबर हमला है, साइबर आतंकवाद है और साइबर युद्ध है। चारों पॉइंट है, आपको याद रखना है। इनमें से एक पॉइंट दे देगा, कौन सा इनमें से है या कौन सा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साइबर स्टैकिंग क्या होता है? तो ऑनलाइन माध्यम से की गई छेड़खानी साइबर स्टैकिंग कहलाता है। क्या कहलाता है? Cyber stacking. ऑनलाइन माध्यम से की गई छेड़खानी क्या कहलाता है? साइबर स्टैकिंग कहलाता है। नेक्स्ट वन है, कंप्यूटर नेटवर्क में बिना अनुमति के प्रवेश करने को क्या कहते हैं? कंप्यूटर नेटवर्क में बिना अनुमति के प्रवेश करने को हैकिंग कहते हैं। तो जब हैकिंग होता है, आपका लैपटॉप हो, आपका मोबाइल हो, जिस पर आप वर्क करते हो ऑनलाइन, अगर वह हैक होता है तो आपको बता के थोड़ी ना हैक होगा। तो बिना बताए और बिना अनुमति के वह हैक हो जाता है। ये थोड़ी नहीं कहेगा कि हमें अनुमति दीजिए, हम आपका लैपटॉप हैक करना चाहते हैं, ऐसा नहीं होगा। कंप्यूटर नेटवर्क में बिना अनुमति के प्रवेश करने को क्या कहते हैं? हैकिंग कहते हैं। अगला है व्हाइट हैट हैकर किसे कहते हैं? तो देखिए हमने बताया था एक व्हाइट हैट हैकर होते हैं, एक ब्लैक हैट हैकर होते हैं, ठीक है। तो कह रहा है कि व्हाइट हैट हैकर किसे कहते हैं? तो अच्छे कामों के लिए सिस्टम की कमियों का पता लगाने के लिए व्हाइट हैट हैकर्स को बुलाया जाता है और उनसे अपने कंप्यूटर हैक कराकर उनकी कमियों को सुधारा जाता है। इसी को व्हाइट हैट हैकर कहते हैं। देखिए जो व्हाइट हैट हैकर होते हैं यह किसी को दुर्भावनापूर्ण तरीके से हमला नहीं करते हैं, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। यह सरकार के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं, जैसे मान के चलिए सुविधा के लिए नियुक्त किए जाते हैं। अगर कोई समस्या होती है ये लोग हैक करते हैं, लेकिन किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, बस जानकारी के लिए या किसी चीज़ को डिस्पॉइल करने के लिए ये लोग हैक करते हैं, ठीक है। जैसे मान के चलिए कोई हैकर हैक कर लिया तो उसके लिए राज्य सरकार भी अपना हैकर रखती है, तो उसको बचाने के लिए तो ये व्हाइट हैट हैकर काम करते हैं।
इसका अन्य नाम क्या है? एथिकल हैकर। याद रखिएगा, इसका अन्य नाम क्या है? व्हाइट हैट हैकर को और किस नाम से जानते हैं? एथिकल हैकर के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति जो कंप्यूटर को हैक करने के लिए मौजूद कंप्यूटर कोड का प्रयोग करता है क्या कहलाता है? स्क्रिप्ट किडीज कहलाता है। क्या कहलाता है भैया? स्क्रिप्ट किडीज कहलाता है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। हैकिंग की दुनिया, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैकिंग की दुनिया में आए नए हैकर्स क्या कहलाते हैं? तो ग्रीन हैट हैकर्स कहलाते हैं। तीन प्रकार के हैकर्स होते हैं, एक तो व्हाइट हैट हैकर्स, एक ब्लैक हैट हैकर्स और एक ग्रीन हैट हैकर्स होते हैं। तो देखिए एक बार फिर से यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं, व्हाइट हैट हैकर्स किसे कहते हैं? जो ऐसे हैकर जो राज्य सरकार नियुक्त करती है, किसी को दुर्भावनापूर्ण तरीके से या किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, या राज्य सरकार अपने ए, कोई अगर हैकर हैक कर लेता है तो उसको डिस्पॉइल करने के लिए, उसकी सुरक्षा करने के लिए व्हाइट हैकर्स नियुक्त किए जाते हैं। वहीं पर ब्लैक हैट हैकर्स कौन होते हैं? जो हमारे पर्सनल डेटा को चुरा लेते हैं, ये ब्लैक हैट हैकर्स होते हैं। और ग्रीन हैट हैकर्स किसे कहते हैं? तो हैकिंग की दुनिया में जो नए नए आए होते हैं उन्हीं को बोला जाता है ग्रीन हैट हैकर्स बोला जाता है। बस तीनों को अच्छे से याद रखिएगा, इन्हीं में से आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट है, एडवेयर वायरस सपोर्ट करता है, किसको सपोर्ट करता है? एडवेयर वायरस सपोर्ट करता है किसको? एडवर्टाइजमेंट को सपोर्ट करता है। किसको? एडवर्टाइजमेंट को सपोर्ट करता है। नेक्स्ट है, आई फोर सी क्या है? आई फोर सी का मतलब होता है Indian cyber crime coordination centre. I four C का मतलब क्या हो गया यहाँ पर? चार बार सी। क्या है? चार बार सी, तो आई से इंडिया हो गया, साइबर क्राइम कोऑर्डिनेशन और सेंटर, यानी यहाँ पर आई फोर सी का मतलब होता है Indian cyber crime coordination centre होता है। चलिए नेक्स्ट है, आई फोर सी किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो यह गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है, याद रखिएगा, गृह मंत्रालय के अंतर्गत। आई फोर सी का उद्देश्य क्या होता है? साइबर क्राइम से निपटारा करना, आई फोर सी का मेन उद्देश्य होता है। फ्रेंड्स एक जरूरी सूचना है, जूनियर असिस्टेंट और यहाँ पर वीपीओ स्टेनोग्राफर के लिए कंप्यूटर की E-book लॉन्च होने वाली है और यह कंप्यूटर की जो E-book है इसमें हमने कंप्यूटर के कंप्लीट सिलेबस को कवर किया है, जो UPSSSC का लेटेस्ट सिलेबस है। जैसे आपका artificial intelligence, big data processing, machine learning, deep learning, internet of things, ये ऐसे चैप्टर हैं जो आपको मार्केट में कोई ऐसी बुक नहीं है जो आपको एक ही बुक में सब कुछ मिल जाए। तो यहाँ पर हमने एक ही बुक में सब कुछ कंटेंट को कंपाइल कर दिया है, बिल्कुल ओरिएंटेड कंटेंट है। बस इतना आप कवर कर लेते हैं तो 12 से 13 क्वेश्चन कोई रोक नहीं सकता है, लेकिन बशर्ते आप इस बुक को अच्छे से रट जाइएगा, ठीक है, घोल के पी जाइएगा। 12 से 13 क्वेश्चन ये तो बता रहे हैं, अगर जो अच्छे से इसको रट जाएगा वो आराम से अच्छे से अच्छा स्कोर कर जाएगा। अपने आप में कंप्लीट बुक है और यहाँ पर पी वाई क्यू क्वेश्चन भी हमने शामिल किया है, यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आज तक जितने UPSSSC के एग्जाम में पूछे गए हैं, ये सभी हैंड रिटन नोट्स में है। जिस प्रकार यहाँ पर आप देख रहे हैं, बिल्कुल जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना, यहाँ पर हमने हाईलाइट किया है, तो इसी प्रकार पूरे बुक में पूरे बुक में हमने जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसको हाईलाइट कर दिया है। तो ये बुक आपको 20 से 25 मई को, ठीक है, ये पब्लिश कर दी जाएगी। आ, आम आराम से आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो यह 20 से 25 मई तक यह जो है पब्लिश हो जाएगी। चलिए, यहाँ पर साइबर सिक्योरिटी से हम लोगों ने थ्योरी सेक्शन जितना था उसको कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पर हम कंप्लीट करेंगे एमसीक्यू टाइप में क्वेश्चन को। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन है, एक हैकर प्रॉक्सी सर्वर का उपयोग क्यों करेगा? एक हैकर प्रॉक्सी सर्वर का उपयोग क्यों करेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नेटवर्क पर होस्ट सर्वर बनाने के लिए, ठीक है। नेटवर्क पर होस्ट सर्वर बनाने के लिए, किसके लिए? होस्ट सर्वर बनाने के लिए। अगला प्रश्न है, सूचना को एनक्रिप्ट करने के लिए स्ट्रीमिंग सफ़र का उपयोग किस प्रकार का सममित कुंजी एल्गोरिदम है? तो यह है आर सी फोर है। क्या है? आर सी फोर है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सुरक्षा पर हमलों के खिलाफ पर्यावरण को सुरक्षित करने का कारक नहीं है। तो कौन सा नहीं है? तो भैया हमलावर, हमलावर की शिक्षा, सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन और नेटवर्क आर्किटेक्चर, ये सभी, ये सभी साइबर सिक्योरिटी से हैं, लेकिन कंपनी की व्यापार रणनीति जो है ये साइबर सिक्योरिटी से संबंधित नहीं है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, किसी तस्वीर के अंदर जानकारी छिपाने के लिए किस टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पर किसी तस्वीर के अंदर जानकारी छिपाने के लिए स्टेगनोग्राफी का प्रयोग किया जाता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको आप जरूर याद रखिएगा। किसका? स्टेगनोग्राफी का प्रयोग किया जाता है। हैकिंग का कौन सा चरण किसी नेटवर्क या सिस्टम पर वास्तविक हमला करता है? तो पहुंच बनाए रखना ये आपका वास्तविक हमला करता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक एथिकल हैकर, अभी हमने बताया है एथिकल हैकर किसे कहते हैं, एथिकल हैकर की विशिष्ट विशेषता नहीं है। तो भैया यहाँ पर कौन सी विशेषता नहीं है? विंडोज का उत्कृष्ट ज्ञान, नेटवर्क कमजोरियों का फ़ायदा उठाने की प्रक्रिया और धैर्य, दृढ़ता और दृढ़ता, ये सभी होते हैं, लेकिन संगठन के लिए उच्च स्तर की सुरक्षा नहीं है। चलिए नेक्स्ट है, किस प्रकार का रूटकिट सूचना छिपाने के लिए सिस्टम काल के संस्करण को पैच, हुक या प्रतिस्थापित करेगा? तो यह पुस्तकालय स्तर के रूटकिट पर। अगला प्रश्न है, पिन स्विंग का उपयोग क्यों किया जाएगा? पिन स्विंग का उपयोग क्यों किया जाएगा? इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। तो लाइव सिस्टम की पहचान करने के लिए, किसकी? लाइव सिस्टम की पहचान करने के लिए पिन, यहाँ पर पिंग स्विप का प्रयोग किया जाएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको जरूर याद रखिएगा। पिंग स्विप का उपयोग क्यों किया जाएगा? लाइव सिस्टम की पहचान करने के लिए। तो लाइव सिस्टम की पहचान करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? पिंग स्विप का उपयोग किया जाता है।
अगला है एन एम पी द्वारा निर्धारित बंदरगाह राज्य कौन सा है? खुला, फिल्टर, अनफिल्टर्ड। ये आपके ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएंगे? तीसरा सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, आईटी 2000 का पूर्ण रूप क्या है यहाँ पर? ठीक है, आईटी 2000 पूर्ण रूप क्या है? सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000। क्या है? सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000। ठीक है, क्या होगा ऑप्शन यहाँ पर? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000, ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा। चलिए लास्ट प्रश्न है आज का, भारतीय आईटी अधिनियम 2000 किस वर्ष अद्यतन हुआ था? तो वर्ष 2008 में अद्यतन हुआ था। Right answer option number B हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग के साइबर सिक्योरिटी से जितने प्रश्न बन सकते हैं सभी को हमने अच्छे से कवर कर दिया है, यानी आपका साइबर सिक्योरिटी वाला चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। तो फ्रेंड्स ये रही आज की वीडियो। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड करें तो इसका वीडियो सबसे पहले आपको मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।